मैं अहीं बाह्य प्रोडक्ट रज्यों करवानों प्रयास करयों छे, जे एक ओप्रेटर छे, परन्तु आ बाह्य प्रोडक्ट जो तमें जोशो, तो ते सम्मान सेट नी बाह्य प्रोडक्ट छे, प्रोजेक्शन ओप्रेटर ना प्रोपर्टी शूँ छे, चालो हूँ तमने आप पुछू, प्रोजेक्शन ओप्रेटर ना प् तो ते एक सरखूं रहशे, तमें गमें तेटली वखत करशो, ते समान हशे शुँ आपने अहीं चकासी शक्येगे, आपने पी 1 स्क्वेर लाइए P 1 स्क्वेर शुँझे, P 1 स्क्वेर, P 1, A 5, A 5 5 1 तमारी पासे पन, 5 1, 5 1 हशे पण आ शू छे अमे ओर्थो नॉर्मल बैसीज लिधो छे जेती ते एक छे तेथी आ फाई एक फाई एक समान छे ते प्रोजेक्शन ओपरेटर नो प्रोपर्टी छे अने केटलीक वार हुँ टोपी मुक्तो नथी परन्तू हवे ती तमने खबर होवी जोईए के आपने जे तीपण करता होए जारे हुँ एक बाह्य प्रोडक्ट लखिश त्यारे एक ओपरेटर हशे तेथी आ प्रोजेक्शन ओपरेटर नो प्रोपर्टी छे तेनी आईजन वेल्यू शू छे हवे तमे बे डाइमेंचनल वेक्टर स्पैसमा आपी शको छो तमे फरीथी लखी शको छो आनो बे क्रोस बे मेट्रिक्स छे बराबर तो चालो आपणी लखिये धारों के फाई वननने एक शून्य मानवामा आवे छे अने फाई बेने शून्य एक मानवामा आवे छे शूं फाई एक फाई एक छे एक शून्य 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 छे शून्य अने एक नी आईजन वेल्यू शूं थाई जो स्टेट ते सबस्पेस मा होई तो ते समान रिते प्रोजेक्ट थशे ते जेवू छे ते वुज रहिशे परण्तु जो ते सबस्पेस मा न थी तो ते जी हशे तेथी तमें अहीं कईक संतुष्ट पण करी शको छो के P1 स्क्वेर माइनस P1 ते इक्वेशन ने हल करी शके छे तमें P1 स्क्वेर माइनस P1 बराबर 0 तेम फरीथी लखी शकाई छे जेनों अर्थ थाई छे P1A क्या तो 0 अथवा A आए जन वेल्यू तरीके आपशे तो आ कंडिशन ज्यारे हूं लखिश के आ बे ओपरेटरों नी प्रोडक्ट छे आ कंडिशन का तो मने केशे के P1A 0 छे अथवा P1A 1 समान छे जे हूं कहवानों प्रयतन करी रहो छूं अने ते आ अवरोधो साथे पी 1 स्क्वेर समान पी 1 ने पन संतोशवा जोईये आ एक मात्र शक्यता छे ते थी ते आ प्रोजेक्शन ओपरेटर नी सुन्दरता छे के ज्या आ बाह्य प्रोडक्ट A5151A10000 छे तो बीजी प्रोडक्ट फाई बे फाई बे शुन्य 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 एक हशे तो फाई एक फाई बे शुन्य शे फाई एक फाई बे ए प्रोजेक्शन ओपरेटर नथी परन्तु ते हजूपण बे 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 मेट्रिक्स छे बे बाई बे मेट्रिक्स जुन्य शे कोई मने मदद करी शके छे ते एक शुन्य शे जे शुन्य एक नो मल्टीप्लाई करती कॉलम छे एज रिते 5251 00106 तेथी में जे करवानों प्रयास करयो ते बताववानों प्रयास करयो के बाह्य प्रोडक्ट नी चार शक्यताओ छे जे हुँ बे डाइमेंशनल वेक्टर स्पेस माटे लखी शकूँ छू तेमने बाह्य प्रोडक्ट आपी शकाई छे जे फक्त एक एंट्री साथे बे बाई बे मेट्रिसीस आपी शकाई छे जे शून्य छे तो आ एक बै एलिमेंट जेवू देखाई छे जे शून्य नथी आ बे एक एलिमेंट नी जेम देखाई छे बिन शून्य छे अने पहलाना एक diagonal elementus हता जेमा एक एक बिन शुन्या हता 5151 ने 5151 एटले एक शुन्या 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 अने 525 2 एटले शुन्या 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 एक तेथी आ प्रकारनों तमने कईक कहवू जोईए कोई पड बे बाई बे मेट्रिक्स जे तमें लखो छो आने डिराक नोटेशन ना टर्म्स मा रजुकरी शकाई छे जा तमारी पासे बे डाइमेंचनल केसमा फाई एक अने फाई बे साथे चार संभवित आधार स्थिती हशे तेथी चालो हूँ तेने लखी दव तेथी जो तमें अमुक ओपरेटर ए लोचो तो तमें आ माटे आव बे डाइमेंचनल वेक्टर स्पेसमा एकोई एक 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 बे एक बे एक बे एक बे तरीके फरीथी लखी शकोँ छो हूँ आने 1, 1, 5, 1, 5, 1, 1, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 2, 2, 2, 1, A5, 2, 5, 1, 2, 2, 2, 2, 5, 2 तरीके पण फरीथी लखी शकूँ छूँ आपण साचूँ छे, आने हुँ आई, जे ना समेशन तरीके लखू, के जे एक थी बे, ए आई जे, फाई आई फाई जे छे, तो जे म आपणे A-State-Sci, ने समेशन ओवर आई-सी आई साई तरीके लखी शकाय छे, हुँ कोई पन ओप्रेटर लखी शकू छू, आ ओप्रेटर, पोजिशन ओप्रेटर, मोमेंटम ओप्रेटर, कोणिय वैग, कोणिय मोमेंटम ओप्रेटर होई शके छे, दरेक शक्य छे, ओपरेटर द्वारा मारो मतलब छेके, तमें जेक कईपण अवलोकन करो छो, तेथी तेओने कौन्टम मिकेनिक्स माँ ओपरेटर आपी शकाई छे, अने तेओने साई आई अथवा स्टेट ना बेसीज, जेम व्याख्याईत करी शकाई छे, बाहय प्रोड़क्ट ओपरेटर माटेनो बेसीज हशे, एन दाइमेंचनल वेक्टर स्पेस, एन स्कवेर ना बेसीज किटला हशे, अने अही थी आपने कहीं शकीए के एक एक शूँ छे जो तमें एक एक शूँ छे ते शोधवा मांगता हो, तो हूँ तेना विशेकेवी रिते जैश, तो चालो ते करिए, तो चालो आपने फाई एक साथे ओपरेटर फाई एक लईए, जो तमें आ करो छो, तो अमने शूँ मलशे आ लेफ्ट हेंड नी, कोणी ब्रैकेट ब्रा, फक्त शून्य सिवाई नी साथे बे टर्म्स अज, आपशे जेनी साथे मात्र पहलू टर्म, अने बीजू टर्म 3G टर्म ओर्थो नॉर्मल प्रोपर्टी द्वारा शून्य हशे 5-1, जो हूँ ओपरेट करूं तो 5-1-5-2-0 छे तेवी जुरिते 5-1-5-2-0 छे, तेथी ब्रैकेट मुकवा थी, आबे टर्म्स शून्य थशे ब्रा वेक्टर 5-1 जो हूँ बनने बाजुए मुकूतो, आ शून्य थशे, आबे टर्म्स जो हूँ तेना पची केट 5-1 मुकीश, तो ते आस्थिती पर काम करशे अने ते, आ तर्म साथे हुशे, 5-1-0 थशे तो आपने अही थी शून, बेल विशून, फक्त बीन शून्य एलिमेंट एक एक बराबर बन्शे ते थी अही जे कईपन रजू करवानों प्रयास करयो जो तमें एक एबस्ट्रेक्ट ओपरेटर अने एक एबस्ट्रेक्ट बैसीस स्टेट होई तमें आ एबस्ट्रेक्ट ओपरेटर ना कंपोनेंट शोधी शकोचो जेम के C-I जारे हुँ शोध्वा मांगतो हतो C-I 11-I, साथे हतों साई ते थी ते साई साथे साई-I नू आंतरिक प्रोड़क्ट ले छे ओपरेटरों ना संदर्भमा जो तमें आ कोईफीशियंट A-I-J शोध्वा मांगता हो तो तमारे साई-I-A ओपरेटर साई-J एटले के ते छे कोईपण ओपरेटर हेमिल्टोनियन ओपरेटर जे तमें लखी शको अने ते प्रमाणे ओपरेटरों पासे पन बैसिस चे बैसिस आनी बाह्य प्रोड़क्ट चे आँ वेक्टर्स चे जे थी N-सक्वेर बैसिस होई अने तमें कोईपण आर्बिटरी ओपरेटरों ने आ बाह्य प्रोड़क्ट जग्या ओना लीनियर कॉम्बिनेशन तरीके लखी शको छो धारों के हूँ तमने आपू के हैमिल्टोनियन एपसिलोन एक साई एक साई एक प्लस एकसिलोन बे फाई बे फाई बे फाई बे आपेला छे धारों के हूँ तमने आ आपू तो तेनों अर्थ शू छे आ बे प्रोजेक्शन ओपरेटर्स जेवा छे तेमा कोई क्रॉस टर्म्स नथी तेथी आ मेट्रिक्स नू प्रती निधित्व डाइगोनल मेट्रिक्स तरीके लखी शकाई छे ओफ डाइगोनल तर्म्स नी अनेसी साथे तमारे आ नौटेशन मा आपेला कोई पन ओपरेटरों ने वाँची शकवा जोई ये जो तमे तेने मेट्रिक्स ओपरेटर, मेट्रिक्स प्रती निधित्व तरीके मुकोतो तेनो वास्तवमा अर्थ शूँ छे आपणे त्यां थी वाँची शकीशू शूँ ते डाइगोनल छे, शूँ ते ओफ डाइगोनल छे के नहीं परन्तु एक वार तमे तेने आ नोटेशन मा मुक्षो तो आईजन वेल्यू अने आईजन वेक्टर्स मलशे, तमे तमारा गणीतना अभ्यासक्रम मा करेलू छे, कोई पड बे बाई, बे मेक्रिक्स, जो हूँ तमने ए, बी, सी, डी, आपू, तो तमे आईजन वेल्यू केवी रिते शोधी शक्षो, ते थी माइनस लेंबडा आई, डीटर्मिनेंट एक वल टू शून्य छे, तमे ते राइट बाजू थी आईजन वेल्यू शोधी शको छो, तो तमारे आईजन वेल्यू तरीखे लेंबडा एक अने लेंबडा बे, आ पेला छे, आ मैट्रिक्स ए, ए माइनस लेंबडा आई, डीटर्मिनेंट ते शून्य होगू जोईए, पची तमे आनो सोल्यूशन लावो, अने तमे शोधी काढ़ो के बे आईजन वेल्यू शू छे, अने एक वार तमे आईजन वेल्यू जानीयो, पची तमे जानो छो के आईजन वेक्टर केवी रिते श तमे ते मैट्रेसिस मा फरीथी लखवानो प्रयास करी शको, अने तमारा मैट्रेसिस थी जे जानो छो तेनी साथे काम करी शको छो, तो आ ओपरेटर ना आईजन वेल्यू शू छे, जो हूँ तमने पूछू, तो ते खुबज सामान्य छे, एपसिलोन एक अने एपसिलोन वेल्यू अने आईजन वेक्टर्स शोधवा माटे पुछातों युकती प्रश्न होई शके छे, तेमा काम करवा माटे कई नथी, पन जो हूँ तमने ओफ डाइगोनल मैट्रिक्स आपू, तो तमारे थोडू काम करवानी जरूर छे, कारण के एक वार मारी पासे आउफ डा एक साई बे छे, जे ओर्थो नॉर्मल ना आधारे छे, बिन ओर्थोगोनल छे, अने तमें ग्रामश्वीट ओर्थोगोनलाईजेशन करी शको छो, अने प्रक्रिया माँ तमें फाई एक फाई एक जो छो, जे कई नथी परन्तू, आ बाहे प्रोड़क्ट बीजू कई नथ छे, ते स्थिती, छे जे साई एक माटे ओर्थोगोनल बैसीज होई शके छे, अने आने अमें प्रोजेक्शन ओप्रेटर तरीके उडखिये छे, अने बे डाइमेंचनल माँ आपने बे प्रोजेक्शन ओप्रेटर लखी शकिये छे, जे नो सर्वालों एक आइडेंटिटी ओप्रेटर छे, ते थी एन डाइमेंचनल वेक्टर स्पैस माटे, तमें ते माँ थी प्रोजेक्शन ओप्रेटरों एन लखी शको छो, अने ते प्रोजेक्शन ओप्रेटरों नो सर्वालों, एक थशे जो ते न होई तो तेनो अर्थ शूँ छे, धारो के ते एक एन होई, तमें होल स्पेस ने स्पैन न करी शको, अने तमने 20 स्टेट नो संपूर्ण सेट मलो नथी, धारों के तमें X, Y, Z माँ छो अने हूँ तमने फक्त P1 अने P2, आपूं छू अने हूँ कहूं छू के त्यां फक्त 5, 1 अने 5, 2 छे अने जो ते एक ना बराबर न होय तो, ते होल स्पेस ने स्पेनिंग करतू नथी, तमारी पासे वधू एक होवों, जो ये पची आ संपूर्ण बैसी सेट नथी, तमारे त्रण डाइमेंचनल आर त्रण माटे आपवू पडशे, मारे तमने आई केप जे केप आपवू पड आ कंडिशन के आपेल बैसी सेट ना तमाम प्रोजेक्शन ओपरेटरों माटे नो सरवालों आईडेंटिटी होवाने कारणे, संपूर्ण तानी कंडिशन श्यू छे, आ संपूर्ण तानी कंडिशन छे, अने आपणने तेनी जरूर छे, जेना विना आपणे काम, करी शक्त न थी, बैसी सेट, जो हूं कहूं के तेक बैसी सेट छे, तो तेणे आ मापदन्ड ने संतोष वो पढ़शे, तेथी जो हूं और्थो नॉर्मल बैसी सेट कहूं तो, फाई आई फाई आई, समेशन पर्थी आई थी, एन सुधी, एक आइडेंटिटी ओपरेटर होवूं ज जो हूं, आने व्याख्या द्वारा आधार समुह कहूं, तो आने संतुष्ट करवू पढ़शे, आने पुर्णतानी कंडिशन कहवामा आवे छे, अने तमारे पण एक वार ओर्थो नॉर्मल बैसीस कहो, ते समझायूं के आ बधा आई, जे माटे डेल्टा आई जे छे, ज जे छे, एक थी, एन मिजूश्यूं, कोईपण आर्बेटरी ओपरेटर, अल्प विराम जे, सम ए आई जे, कोईफीशियंट, फाई आई फाई जे तरीके फरीथी लखी शकाय तेवूं हशे, कोईपण आर्बेटरी स्टेट साई, लखी शकाय चे, कारण के आ कारजी ले छे, बैसी सेट माँ, स्पैन अने समपुण तानी कंडिशन, अने आ मापदंड नो समावेश थाई चे, शू आ स्पष्ट चे, बे क्रॉस बे बे डाइमेंचनल वेक्टर स्पेस, अने बे क्रॉस बे, मैट्रीसीस मां डायरेक नोटेशन अने तमारा परिचित मैट्रीसीस बच्चे रम्वूं, जो तमे आ विशे स्पष्ट छो, तो तमे कोईपण त्रण क्रोस, त्रण एन क्रोस, एन करी शको छो, ओपरेटरोंना कारियोंनू शू थाई छे, धारों के हूँ एक ओपरेटर तरीके, समेशन पवर आई जे ए आई जे स Wahr tv तरीके लखू छो, ओपरेटरोंना फंक्शनन शू थाई छे, धारों के हूँ आ करवा मांगू छो, ते एक प्रश्न छे, अने पच्छी तमे तेने IA operator ना exponential मां extrapolate करी शको छो, तेश यूँँछे X square आनू पुनरा वर्तन करी रहूँछे, तमे बे अलग-अलग सुचकांको मुकी शको छो अने आ बराबर करी शको छो A square, summation over mn, amn पर हशे अने पच्छी तमारी पासे phi m phi n हशे अने पच्छी समेशन over i j, aij, phi i, phi j अने पच्छी तमारे शू करवानू छे, आ संख्याओ छे, phi n phi i summation over mnij हशे, summation ने बहार काड़ो, बधा स्केलर्स ने बहार काड़ो तो पच्छी आपणी पासे शूँ छे, phi m पच्छी phi n phi i phi j आशों छे ते डेल्टा एन आई छे ते थी तमारी पासे समेशन M N I J डेल्टा एन आई M N माफ करशो M N A I J छी फाई M F I J ते थी जापड एम होई त्या हूँ तेने आई वड़े बदली शकूँ अने I know एक समेशन गयो तो आँ वस्तू तमे तेने M J ना एलिमेंट ना स्क्वेर तरीके लखी शको छो तमे वास्तवमा जोई शको छो के जो आ एक होई तो आ एक स्कवेर नूँ फंक्षन बनी जाई छे ते ओपरेटर नूँ फंक्षन आ कोईफिशियन्ट छे तो आ ते जोवानो प्रयास करी रहा छे तमे जनरल माटे आ प्रयास करी शको छो तो मात्र तमने ए जनाववा माटे के हर्मिटियन शूँ छे तमे तमारा पहलू अभ्यास्क्रम मा हर्मिटियन ओपरेटर विशेश्यू शिख्या छो एक ओपरेटर X ना A साई पर काम करे छे जो ते तमने A साई नो X आपे छे तो तमे कहो छो के ते आईजन वेल्यू छे हर्मिटियन ओपरेटर माटे शूँ जरूरी छे आ एक आईजन वेल्यू इकवेशन छे A आईजन वेल्यू छे जो तमे A थी B ने कोल करवा मांगता हो A कैपिटल A ओपरेटर ने हर्मिटियन ओपरेटर बनवा मांगता हो तो एरियल होवू जोई ये जारे तमे D X ओपरेटर द्वारा D नी एकसपेक्टेशन वेल्यू करो छो त्यारे शूँ थाई छे तमे आने इमेजिनरी बतावी शको छो बॉक्समा तमारा पार्टिकल मा शू तमे आ प्रयास करयो छे क्रूपा करीने आ करो बॉक्समा आनो पार्टिकल पहलू उत्तेजित अवस्थामा अथवा ग्राउंड स्टेट अथवा कोईपण अवस्थामा पार्टिकल लो d by dx नी expectation value शूँचे ते शोधो तेथीज d by dx ए नथी ते मने expectation value आपे छे जे imaginary छे जे अवलोक नक्षम जत्थो नथी तेथीज आपने आ id by dx करिये छिए कारण के dimensional वस्तुओ साथे तमारी पासे negative sign साथे ए एच क्रोस पन छे आ यल हशे मने खातरी छे के तमें ते सौपडी नी समस्याओ माथी एकमा करियूं हशे डेल बाई डेल एक्स नूँ expectation value imaginary छे तमें आ करियूं छे के नहीं जो तमें न करियूं होई तो कृपा करीने करो ते मुश्केल नथी महरबानी करीने प्रयास करो अने साबित करो के बॉक्स माना पार्टिकल माटे डेल एक्स ओपरेटर द्वारा डेल नी expectation value ते imaginary छे जारे माइनस आई एच क्रोस डेल बाई डेल एक्स रियल हशे तेथी जो तमें अवलोक नक्षम कोल करवा मांगता हो तो ओपरेटर नी expectation value रियल होवी जोई ये तेथी d by dx ओपरेटर expectation value रियल नथी ते imaginary छे तो तमारा माटे momentum ओपरेटर माइनस आई एच क्रोस डेल बाई डेल एक्स छे कारण के ते expectation value रियल हशे आ एवी वस्तु छे जो तमने खबर होई तो अमें आ तरफ जई शकिये छिए तमें तमारी रजामाथी पाचा आवो पची गुदवारे हूं हर्मिसीटी कंडिशन कराविश अही हूं थोभूचूं झाल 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 झाल